नमस्कार, आप देख रहे हैं News4Nation और मैं हूं सांत्वना आपके साथ। खबर मौसम से जुड़ी हुई है, जहां Bihar में अगले तीन दिनों के लिए यानी कि अगले बहत्तर घंटों के लिए भारी बारिश का हाई अलर्ट मौसम विभाग की तरफ से जारी किया गया है। आपको बताते चले कि कई जिलों के लिए चेतावनी जारी की गई है। मानसून की सक्रियता लगातार Bihar में बनी हुई है। हालांकि इन दिनों लोगों को एक बार फिर उमस भरी गर्मी का सामना करना पड़ रहा है। कई जिलों के तापमान में वृद्धि दर्ज की जा रही है। बारिश के आसार कम होते जा रहे हैं, लेकिन अगले तीन दिनों के लिए मौसम का मिजाज पूरी तरीके से बदलने वाला है। दरअसल Bihar में मानसून के धीमे पड़ने से दक्षिण Bihar के कुछ इलाकों में गर्मी बढ़ी है। वहीं मौसम विभाग ने अगले तीन दिनों तक सीमांचल और उत्तर Bihar के कुछ हिस्सों में भारी से अति भारी बारिश की चेतावनी जारी की है। मौसम विज्ञान केंद्र के अनुसार एक चक्रवाती परिसंचरण का क्षेत्र उत्तर पूर्व राजस्थान एवं इसके आसपास बना हुआ है। इससे जुड़ी एक मानसून ट्रफ रेखा बीकानेर से लखनऊ, patna होते हुए मणिपुर तक होकर गुजर रही है। इसके प्रभाव से सूबे के नौ जिलों में अति भारी बारिश और भारी बारिश का अलर्ट जारी किया गया है। गौरतलब है कि मौसमविदों के अनुसार राज्य भर में तेरह जुलाई तक मेघ गर्जन और वज्रपात की चेतावनी है। जिन जिलों के लिए मंगलवार को अति भारी बारिश का अलर्ट है, उनमें पूर्वी चंपारण, पश्चिमी चंपारण, किशनगंज, अररिया और सुपौल शामिल है। जबकि संभावित भारी बारिश वाले जिलों में सीतामढ़ी, मधुबनी, दरभंगा और पूर्णिया के लिए येलो अलर्ट है। मौसम विभाग ने राज्य भर में आंशिक से मध्यम बारिश के आसार जताए हैं। हालांकि patna सहित दक्षिण Bihar में बारिश की गतिविधियां उत्तर Bihar की अपेक्षा कुछ कमजोर रहेंगी। इस दौरान राज्य भर में बिजली कड़कने का खतरा बना रहेगा। patna सहित सूबे के अधिकतर जिलों में मानसून की गतिविधियां पिछले दो दिनों दो तीन दिनों से कमजोर बनी हुई है। इस वजह से राज्य के पांच छह जिलों को छोड़कर शेष जगहों पर उमस और गर्मी बढ़ी हुई है। सोमवार सुबह तक उत्तर Bihar के सुपौल, अररिया, किशनगंज में एक दो जगहों पर भारी बारिश दर्ज की गई। राज्य में उत्तर पूर्व भागों में अनेक जगहों पर, उत्तर पश्चिम और उत्तर मध्य भाग में एक दो स्थानों पर हल्की से मध्यम बारिश दर्ज की गई। सूबे के कई जिलों में सोमवार दोपहर बाद से बादलों की आवाजाही बढ़ी है, जिससे अधिकतम तापमान में आंशिक गिरावट आई है। इन सबके बीच बारिश न होने से patna सहित कई जिलों में लोग उमस और गर्मी से बेहाल रहे हैं। Bihar में मानसून की सक्रियता एक बार फिर बढ़ने वाली है, जहां आज से लेकर तीन दिनों तक Bihar के कई हिस्सों में भारी और कई हिस्सों में अति भारी बारिश की चेतावनी जारी की गई है, जहां एक ट्रफ रेखा patna से होकर मानसून तक गुजरेगी, जिसके बाद जहां कमजोर हुए मानसून में एक बार फिर सक्रियता नजर आएगी। लोगों से अपील की गई है कि वो अपने घरों में सुरक्षित रहें, पेड़ पौधों के नीचे शरण लेने से बचे, मेघ गर्जन वज्रपात के दौरान घरों से बाहर ना निकलें। फिलहाल के लिए मौसम के अपडेट में इतना ही। नमस्कार।